सामने से अगर आप देखो तो इसका जो डिजाइन है ना पूरा, मैं तो अमीर हो गया हूँ। बेड होगा जो अभी सजा रखा है। अंकल ने बताया कि जैसे आप सीधा जाओगे तो दरवाज़ा खोल सिंहासन बना रखा है यहाँ पर। नीचे ये डिजाइन देखो कितना अच्छा लग रहा है। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों मेरा नाम मनीष है, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं हूँ nd film studio world में। और दोस्तों आप लोगों ने सन 2015 में एक मूवी आई थी salman khan की, जिसका नाम है prem ratan dhan payo. उसकी शूटिंग लोकेशन मैं पहले भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ, कुंभलगढ़ फोर्ट में हुई थी, राजस्थान के कुंभलगढ़ फोर्ट में, उदयपुर में। तो आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा उस फिल्म का पूरा सेट। अगर आप मेरे पीछे देख रहे हो तो यहाँ पे एक शाही महल बना रखा है। तो ये prem ratan dhan payo movie का सेट है, इसको अंदर से हम लोग देखेंगे पूरा ऐसे कैसे ही है। और अगर मैं दिखाऊं आपको तो उधर इसका गेट है, सामने ये जो गेट देख रहे हो ना, ये prem ratan dhan payo movie का सेट का गेट है। सामने दो हाथी लगा रखे हैं, एक हाथी वहाँ पे है। तो चलिए आइए हम लोग थोड़ा इसको नज़दीक से देख लेते हैं और इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। अगर आप इस सेट के सामने देखो तो यहाँ पे एक पानी का छोटा सा पुल बना रखा है जिसके अंदर फवारे लगा रखे हैं। तो आप ये जो सामने ये महल देख रहे हैं ना, इसके सामने एक मंच बना रखा है, यहाँ पर स्टेज बना रखा है। तो इस स्टेज पे शादी पार्टियाँ होती हैं उनके यहाँ पे। तो गाइज अभी हम लोग पहुँचे हैं जो prem ratan dhan payo movie का जो सेट है, आप देख सकते हो कितना सुंदर सेट है। अगर इसको देखो तो ऐसा लगता है कि जैसे राजस्थान के हम किसी किले के अंदर आ गए हैं। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ। देखो इसके सामने एक हाथी यहाँ पे गजराज जी बना रखे हैं और ये देखो कितने बड़े हैं। और इसका जो दांत है ना, ये दांत ये नकली है और ये भी पूरा फाइबर का है। ये आप देख रहे हो, ये पूरा फाइबर का। अगर मेरे पास कुछ लड्डू वगैरह होता खिलाने का तो मैं इसके मुंह में ऐसे खिला देता। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये सामने आप लोगों को एक यहाँ पे ये पोर्च दिख रहा है ना, पोर्च, इस पोर्च के अंदर हम लोग चलेंगे और यहाँ से एंट्री लेंगे हम इसके अंदर जाने के लिए। तो यहाँ पर क्या है कि गाइड भी हम लोगों को मिलता है। तो इधर एक अंकल बैठे हैं, तो चलिए इनसे पूछते हैं एक बार, हम इसको देखते हैं। अच्छा इधर से दिखाइए, ये देखो, ओ तो इन लोगों ने ये भी लगा रखा है। अच्छा इसकी जो सीलिंग है उसके अंदर देखो राजस्थानी डिजाइन बना रखे हैं कपड़े से, और इसके अंदर एक ये झूमर लगा हुआ है। और यहाँ से देखो तो यहाँ से ये गेट है। अच्छा यहाँ पे ये अंकल बैठे हैं। नमस्ते अंकल, कैसे हो?
हाँ नमस्ते।
ठीक हो?
ठीक हो।
ये क्या है अंकल? ये
ये prem ratan dhan payo का शर्ट है,
prem ratan dhan payo movie का सेट है।
मूवी का शर्ट है।
अच्छा ये कितने मंजिल का, इसमें ऊपर भी जाने का है?
ऊपर ही मुझे खाली लॉबी है इधर, ये सब डिजाइन बनाए बनाए।
हाँ बस डिजाइन बनाए हैं।
हाँ बाद में तो अभी ये मणिकर्णिका भी मूवी हुआ है इधर, मणिकर्णिका और रंगीला राजे का भी, हाँ राजे का भी शूट हुआ है इधर।
हाँ इसके अंदर मणिकर्णिका, रंगीला राजे का भी।
और कई कई लोग का भी हो गया है लेकिन हमें ज़्यादा नाम मालूम नहीं।
आपको मालूम नहीं है ना।
हाँ।
तो गाइज अंकल बता रहे हैं कि यहाँ पे ना काफ़ी फिल्मों की शूटिंग हो चुकी है, पर अंकल को अभी भी नाम मतलब पता नहीं है, क्योंकि शूटिंग के टाइम पे कौन बताता है कौन सी फिल्म आने वाली है। तो चलिए इसको देखते हैं आराम से, हम लोग इसको टूर करते हैं। तो जैसे ही हम लोग इसके अंदर आते हैं ना, तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे ना पूरे लाइटें लगी हुई हैं, पूरे झूमर लटके हुए हैं, और वो वाली फीलिंग आती है कि जैसे हम किसी महल के अंदर आ गए। आप लोगों कभी राजस्थान आए होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा ये सब चीज़ किलों में लगी होती हैं। ऊपर देखो तो ये कुछ बालकोनी बनी हुई है अंदर वाली, और यहाँ पे देखो कुछ ये शाही तरीके के यहाँ पे सोफे लगे हुए हैं। ये देखो भाई, ओ भाई ये वास्तव में ये मेरे को लग रहा असली है। अंकल ये तो असली है ना, है ना? ये जो ये सोफे वगैरह हैं ये असली हैं। और सही बताऊँ तो आ लग गई, तो एक शाही सा फील होता है। ये टेबल देखो कितना प्यारा है, है ना, ये पूरे असली हैं। और ये पर्दे देखो भाई, prem ratan dhan payo movie में इसको इस्तेमाल किया गया था। और एक चीज़ आप लोगों ने देखा, इसके अंदर देखो ये जो टाइल्स है ना, ये जो टाइल्स हैं ये छोटे छोटे टुकड़ी तोड़ तोड़ कर और इनका डिज़ाइन बनाया गया है। यार ये भी मतलब एक कला है अपने आप में। और यहाँ पे देखो हम लोग सामने अगर देखते हैं तो इधर बड़े से ढोल, prem ratan dhan payo मैंने prem ratan dhan payo, ये तो असली सा लग रहा है और काफ़ी बज भी ढप ढप रहा है। और यहाँ पे सामने देखो तो भाई दो संतरी खड़े हैं, ये फाइबर के हिल गया ये तो <laughs> संतरी है ना, ये दो संतरी खड़े हुए हैं इधर। और इनको टच नहीं करिएगा क्योंकि मेरे से गलती हो गई, इनको टच नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि ये डमी सेट है ना। और सामने आइए, ये देखो भाई यहाँ पे सामने एक टेबल रखा हुआ है, देखो ये सामने, क्या बात है। और यहाँ पे कुछ, ये क्या है, ये कोई ढक्कन रखा है किसी ने। ये देखो एक गमला यहाँ पे रखा हुआ है जिसके अंदर है सुराई, नहीं ये सुराई तो पानी का थोड़ी है, नहीं ये ऐसा है जैसे इसके अंदर कुछ फूल वगैरह टांग दे सामने स्वागत के लिए। और चलिए एक बार हम लोग ऊपर चलते हैं थोड़ा सा, और फिर दूसरी साइड भी उधर से घूम के आएंगे। तो गाइज अंकल ने बताया कि जैसे आप सीधा जाओगे तो दरवाज़ा खोल के देखो बाहर का नज़ारा, तो अंदर देखो उधर से ये सेट हमें कैसा दिख रहा था और यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे बिल्कुल खंडर, देख रहे हो आप। और इसके अंदर भी कुछ सेट बने हुए हैं दूसरी साइड में भी। और ये देखो आपको मैं कुछ दिखाता हूँ, ये ये लकड़ी का या कुर्सी का पता नहीं किसका ये मटेरियल है, टूटा है, टूट गया है, इसको खोलते हैं।
ये लो, इसको हम लोग खोलते हैं। आइए, वाह जी वाह, ओ भाई इधर तो पूरा भंडार है। ये क्या है भाई, ये कौन सा सेट है? इधर दिखाओ भाई, ये देखो ये कौन सा सेट है, कौन से महाराज का सेट है ये। ये देखो ये कौन से सेट है। और इधर देखो काफ़ी इधर मतलब यार छोटी सी जगह में इतने सारे सेट बना रखे। इधर देखो ये एक अंदर सेट है, ये देखो पता नहीं कौन सा सेट है ये, सब लगे हुए हैं इधर। और अभी देखो यहाँ से बाहर का व्यू दिखता है। अरे यार ऐसा लग रहा है मैं कुंभलगढ़ किले के साथ ऊपर आ गया हूँ और वहाँ से देख रहा हूँ। और ये सामने और चलते हैं, उधर भी हम लोगों को कुछ देखने को मिलेगा, ये ऐसी बात तो नहीं है। अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा जब भी हम लोग किसी किले के अंदर जाते हैं तो कुछ ऐसी गैलरी होती है ना, कुछ गलियारे होते हैं, तो भाई ऐसा ही गलियारा बना रखा है। यार एक बात है, देखो ये इसके आधार पे बनाया है, पता नहीं कौन से किले का है ये। और ये इसका मेन पोर्च है भाई, ये जो मेन इसका जो पोर्च है उसके सामने का नज़ारा है यहाँ से देखो, वास्तव में शानदार है। ये देखो यहाँ पे लिखा है महा उत्सव छत्रपति शिवाजी महाराज का। तो गाइस आप देख सकते हो पूरा एक गैलरी बना रखा है। और इधर देखो, यहाँ पे देखो अलग-अलग तरीके के सेट हैं। ओह कितना प्यारा सेट है भाई। देखो नीचे का रास्ता बंद है, नहीं नीचे जाके दिखाता, और अगर देखूंगा अगर रास्ता होगा ना नीचे जाने का तो इनको हम लोग नीचे से देखेंगे भाई। वाह दोस्तों, अगर हम लोग इस सेट को ऊपर से देखें ना तो वास्तव में ही मज़ा आता देखने में। देख सकते हो भाई पूरा एकदम लाल कलर का ये जो सोफे का सेट है और पूरे जो पर्दे वगैरह हैं, वास्तव में यार क्या नज़ारा है। देखो ऊपर देखो एक बड़ा सा गोल राउंड टाइप का कुछ लगा रखा है और पर्दे लगा रखे हैं। और यहाँ से देखोगे तो यार वास्तव में मतलब अब आ रहा अच्छा मज़ा देखने में, क्योंकि देखो यार लाइट है, देखो ये डिज़ाइन देखो जो टाइल्स को बना रखा है ना नीचे, ये डिज़ाइन देखो कितना अच्छा लग रहा है। ये झूमर जो लटके हुए हैं यार, ये जो आर्टिस्ट डायरेक्टर होते हैं, ये आर्ट डायरेक्टर होते हैं, डिज़ाइनर होते हैं ना, वास्तव में कमाल के होते हैं यार। किस किस मतलब छोटी छोटी चीज़ों से क्या क्या बना देते हैं पूरा। अच्छा, इसके अंदर ये एडजस्ट फैन भी लगे हुए हैं या फिर एसी वाला सिस्टम लगा है, गर्म नहीं रहे।
चलो फिर नीचे चलते हैं। तो गाइस जैसा आप लोग देख रहे हैं, ये जो पूरा सेट है ये पूरा फाइबर से बनाया गया है और फाइबर, कपड़े, शीशे, लाइट, मतलब काफ़ी चीज़ों से इस सेट को बनाया गया है। पर अगर आप लोग इस सेट के अंदर आते हो ना जब भी, तो आपको ऐसा लगेगा नहीं कि ये सेट है जब तक आप लोग इनको टच नहीं करोगे। और ये जो नीचे का पूरा, जो नीचे का इसका जो फर्श है ना, ये तो पूरा ओरिजिनल है, क्योंकि ये आप देख सकते हो टाइल्स को जोड़ जोड़ कर लगाया गया है। और ये जो सोफे सेट भी हैं ये भी पूरे असली हैं, बाकी ये झूमर भी असली हैं और बस ये बालकोनी नकली है, पर्दे असली हैं, बालकोनी नकली है। क्योंकि ये अगर इसको सीमेंट पत्थर चूना से अगर बनाते तो काफ़ी महंगा पड़ता और काफ़ी। तो गाइज अभी जो prem ratan dhan payo movie का जो ये सेट लगा हुआ है ना यहाँ पे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसके अलग अलग कंपार्टमेंट है तो उनको देखेंगे। आइए मैं दिखाता हूँ आपको। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर एक सिंहासन बना रखा है, ये एक सिंहासन बना रखा है यहाँ पर। और यहाँ पर कुछ ये हाथी दांत के टेबल रखे हैं, पर है नहीं, ये नकली हैं। और इधर भी देखो तो इधर भी कुछ यहाँ पर पता नहीं ये शायद वो राजा का था या फिर ये रानी का है, ऐसा मुझे पता नहीं है, पर जो भी है अच्छा है और मस्त है। और इसके सामने एक छोटा सा पूल बना रखा है जिसमें शायद ठंडक के लिए पानी भरा जाता होगा। और अगर इसको ऊपर से देखें आप तो ऊपर इसमें पर्दे लग रहे हैं। और आइए मैं आपको और दिखाता हूँ, इसके साइड में भी एक सेट और है, तो उस सेट को भी देखें, कुर्सी अच्छी है। तो गाइज अभी हम लोग आ गए हैं एक कंपार्टमेंट के अंदर और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे शायद कुछ रखा है, ये टेबल है, इसके ऊपर कोई, ओ भाई हीरे जवाहरात, ओ भाई क्या बात है भाई, मैं तो अमीर हो गया हूँ। ये सब नकली हैं भाई <laughs> इनको ले मत जाना, कोई वीडियो देख के कभी कोई ले जाए। और यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे कुछ ये डेकोरेट करने के कुछ सामान यहाँ पे रखे हैं, एक पेटी इधर और रखी है और मैं दिखाऊं आपको, देखो ये यहाँ पर मोमबत्ती जलाई जाती है इसके अंदर, इसके अंदर मोमबत्ती जलाई जाती है, पर ये मेटल का लग रहा है, पीतल का नहीं, ओनली मेटल का आवाज़ कर रहा है। और गाइज अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको सामने एक बड़ा सा शीशा दिखेगा, मिरर दिखेगा और बीच में एक झूमर है। अच्छा मैं आपको बताऊं, ये जो साइड में टेंट लग रहे हैं ये शायद मेकअप रूम बना रखे होंगे इन लोगों ने। अच्छा ये देखो, वाह अरे क्या बात है भाई, पसीने से हालत ख़राब हो गई है मेरी। कितना अच्छा है, बड़ा शीशा है। और इधर हम लोग देखें तो यहाँ पे देखो ये कितने बड़े बड़े ये, ये लटके हुए हैं, ये पता नहीं क्या बोलते हैं इनको, घुटमल टाइप के। और शायद ये, ये देखो इसमें पानी है जो सड़ रहा है अभी, मच्छर हैं बड़े बड़े ये। और ये शायद रानी का बेड होगा जो अभी सजा रखा है इन लोगों ने। ये महंगे महंगे पर्दे लगा रखे हैं इधर और कुछ उसमें ढक रखा है कपड़ों से। तो चलो अभी एक कंपार्टमेंट और बच रहा है, उसको भी आप लोगों को देखना है। और ये जो सेट है ना यार, मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है ये सेट। आ, मतलब देखने को बहुत कुछ है। अगर आप ऊपर से भी देखो तो आपको ऐसा नहीं लगेगा सेट है, ऐसा लगेगा कि आप किसी महल के अंदर घूम रहे हैं। आप इस कंपार्टमेंट को सामने से देखें तो इसकी लुकिंग है यार कितनी प्यारी लगती है। और मैं बताऊं इसका कलर है थोड़ा ग्रीन ग्रीन है। यहाँ के जो मैंने कंपार्टमेंट दिखाया ना आपको, इनका कलर ऐसा है कि जिसको जिस तरीके का सेट चाहिए उस हिसाब से वो कलर कर लेता है। तो आइए मैं आपको नज़दीक से कुछ चीज़ें दिखाता हूँ। जैसे ये पानी का पुल है, इसके इधर से आओ साइड से, हाँ ये पानी का पुल है जो यहाँ पे लगा हुआ है। और ये देखो, अगर आप इसको देखोगे ना, ये बतख बना रखे हैं, बतख के सेट हैं। और सामने से अगर आप देखो तो इसका जो डिज़ाइन है ना पूरा ऐसा लग रहा है जैसे हाथ से बनाया हुआ हो, मोर पंख वाला ऐसा लग रहा है ना, शायद मोर तो नहीं है। और यहाँ पे बैठने के लिए बनाया गया है, हाँ हाँ अच्छा लग रहा है भाई। और इसके पीछे में भी है एक, इधर भी है, ये सेम ऐसा ही है। और इसके पीछे भी यहाँ पे पानी। तो गाइज वीडियो में कमेंट करके बताना आप लोगों को prem ratan dhan payo movie का सेट कैसा लगा। और आप salman khan के फ़ैन हो तो एक कमेंट करके बताना आप लोगों को salman khan की कौन सी मूवी ज़्यादा पसंद है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद।